नमस्कार दोस्तों, आप सभी का हमारे YouTube channel Ambe Durga Jyotish में बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि सपने में छिपकली देखने का क्या मतलब होता है। दोस्तों, स्वप्न शास्त्र की बात करें तो सपने हम सभी को दिखाई देते हैं। कोई सपने में छिपकली को देखता है तो कोई अपने सपने में छिपकली को भागते हुए देखता है। इसी तरह से कई लोगों को अपने सपने में छिपकली को मारने का सपना भी दिखाई देता है और तो और कई लोग अपने सपने में मरी हुई छिपकली भी देखते हैं। इतना ही नहीं, सपने में हम सभी लोगों को छिपकली काटते हुए भी दिखाई देती है। तो दोस्तों, इसी तरह से हम सभी लोग अपने स्वप्न में छिपकली को विभिन्न अवस्थाओं में देखते हैं। तो आइए दोस्तों, जानते हैं कि अगर स्वप्न में छिपकली दिख जाए तो यह हमारे लिए शुभ संकेत होता है या फिर अशुभ संकेत। तो दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और कमेंट में सच्ची श्रद्धा से लिख दीजिए जय माता दी। तो आइए दोस्तों, जानते हैं कि सपने में छिपकली देखने का क्या मतलब होता है और इनसे जुड़े अन्य सपनों का क्या मतलब होगा। दोस्तों, अगर आपने अपने सपने में छिपकली को देखा है तो यह आपके लिए बहुत ही शुभ सपना होता है। जी हाँ दोस्तों, सपने में छिपकली को देखना इस बात का संकेत करता है कि आपके ऊपर माता लक्ष्मी की अपार कृपा है। आपके जीवन में जल्द ही सुख समृद्धि आने वाली है। आपके कार्य में आपको उन्नति मिल सकती है। आपके जीवन में आपको जल्द ही कोई बड़ा मुकाम हासिल होने वाला है। वहीं दोस्तों, अगर आप अपने सपने में देखते हैं कि आपने छिपकली को मार दिया है, जी हाँ दोस्तों, अगर आपने अपने सपने में छिपकली को मार दिया है तो दोस्तों यह आपके लिए एक अशुभ संकेत होता है। इसका मतलब यह होता है कि जल्द ही आपको कहीं से धन हानि हो सकती है और तो और आपका मान सम्मान भी घट सकता है। वहीं दोस्तों, अगर आप देखते हैं कि छिपकली ने आपको काट लिया है तो दोस्तों अगर आप अपने सपने में देखते हैं कि छिपकली ने आपको काट लिया है तो दोस्तों यह आपके लिए एक अशुभ संकेत होता है। छिपकली का काटना स्वप्न में इस बात का संकेत करता है कि आपके आने वाले जीवन में आपको शारीरिक रूप से कष्ट मिल सकता है, धन से जुड़ी परेशानी आपके आने वाले जीवन में हो सकती है। वही दोस्तों, अगर आप देखते हैं कि आप छिपकली को मार रहे हैं या फिर छिपकली आपके पीछे पड़ गई है तो दोस्तों छिपकली का पीछे पड़ना भी आपके लिए एक अशुभ संकेत ही होता है। तो दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और कमेंट में सच्ची श्रद्धा से लिख दीजिए जय माता दी।